नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। NTA NET JRF Hindi EMRS D triple S B BPSC UP TGT PGT सभी हिंदी परीक्षाओं से संबंधित हिंदी साहित्य की महत्वपूर्ण श्रृंखला हमने चलाई हुई है, जिसमें हम हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण प्रश्नों को व्याख्या सहित करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, ताकि हमें परीक्षा में व्याख्या सहित प्रश्न करने से अधिक से अधिक लाभ मिले। एक प्रश्न से हमें अन्य तथ्य भी हमारे कंप्लीट हो जाए। इसी प्रकार हम अपनी तैयारी को NTA NET की परीक्षा तक करते हुए आगे बढ़ेंगे। अधिक से अधिक हम प्रश्नों को व्याख्या सहित करने की कोशिश करेंगे ताकि हम अच्छे समझ के साथ प्रश्नों को कर सकें। देखते हैं, शुरुआत कर लेते हैं। प्रश्न संख्या एक सौ इकसठ एक सौ साठ तक हम कर चुके हैं। जिस भी बच्चे ने के पीछे की क्लासेस नहीं देखी, प्ले लिस्ट में जाकर एक एक क्लास को आप क्रम वाइज से देख सकते हो। रास पंचाध्यायी जो रचना है किस छंद में लिखी गई रचना है? रास पंचाध्यायी जो है रोला छंद में लिखी गई रचना है। यह रोला छंद की रचना है। रास पंचाध्यायी जो है नंददास जी की रचना है। इसका रचना काल की बात करें तो पंद्रह सौ तिरपन ईस्वी से लेकर पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी के मध्य इसका रचना काल माना जाता है। इसमें श्री कृष्ण की रासलीलाओं का वर्णन कोमल संगीतात्मक पदावली में किया गया है। इसे हिंदी की गीत गोविंद रचना भी कहा जाता है। अगर ये पूछ लिया जाए हिंदी की गीत गोविंद जो रचना है किस रचना को कहा जाता है, तो रास पंचाध्यायी को कहा जाता है, जो कि नंददास जी की रचना है। अगर ये पूछ लिया जाए तो गीत गोविंद के रचनाकार कौन है, तो आप लोगों को पता ही है, प्रसिद्ध जयदेव जो संस्कृत कवि रही है, जयदेव इनकी प्रसिद्ध रचना रही है गीत गोविंद। बढ़ते हैं आगे, इन्हीं के अनुकरण इन्हीं का अनुकरण के आधार पर विद्यापति जी ने रचनाएं की, पदावली की रचना इन्होंने लिखी विद्यापति जी ने। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ बासठ। मैं नारी ए पावन प्रभु जग पावन, रावण री पूजन सुखदाई, राजीव विलोचन भव भयम विमोचन, पाही पाही सरनाही आई। जो रच रामचरितमानस की चौपाई में व्यक्त विचार किस पात्र के हैं, तो इसमें पूछा गया है जो ये कथन दे रखी है, ये पंक्तियाँ दे रखी है, तो ये जो विचार है ये रामचरितमानस में किस पात्र के बताए गए हैं, तो सही आंसर हो जाएगा अहिल्या। उक्त चौपाई रामचरितमानस के बाल कांड से ली गई है। अगर ये भी पूछ लिया जाए ये पंक्तियाँ किस कांड से ली गई है, तो आप लोगों को पता हो जाना चाहिए कि बाल कांड से ये पंक्तियाँ ली गई है, जिसमें कि राम विश्वामित्र के साथ धनुष यज्ञ में सम्मिलित होने के लिए जाते हैं। रास्ते में राम द्वारा गौतम की पत्नी अहिल्या का उद्धार होता है, जब ये अहिल्या के विचार इसमें दिए गए हैं। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या तिरसठ, एक सौ तिरसठ। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में से कौन सी कृति प्रबंध काव्य नहीं है? इसमें ये पूछा हुआ है कि प्रबंध काव्य इनमें से कौन सी कृति नहीं है। चंडी चरित्र, रामचरित्र और सुजान चरित्र, तीनों के तीनों चरित्र, चंडी चरित्र, रामचरित, सुजान चरित्र, तीनों की तीनों जो रचनाएं हैं ये प्रबंध काव्य संबंधित रचनाएं है। सुजान हित प्रबंध जो है प्रबंध काव्य संबंधी रचना नहीं है। तो देख लेते हैं इससे संबंधित तथ्य। सुजान हित प्रबंध काव्य संबंधित रचना नहीं है। और चंडी चरित गुरु गोविंद दास जी की रचना है। रामचरित जो है सुरति मिश्र जी की रचना है। और सुजान चरित जो है सुधन की प्रबंध काव्य संबंधी ये तीनों के तीनों रचनाएं हैं। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ चौसठ। लिखिन बैठी जाकी सभई गही गही गवर गुरु भय न केते जगत के चतुर चितरे कूर। इस दोहे में सभी का अर्थ क्या है? तो इस दोहे में ये पूछा हुआ है कि सभी जो शब्द है उसका अर्थ क्या है? तो सभी का अर्थ हो जाएगा चित्र, यानी नायिका के समान यथार्थ चित्र जो है इसका सही अर्थ हो जाएगा। देख लेते हैं प्रश्न का दोहे में जो इस दोहे में बिहारी का जो ये दोहा है बिहारी का से बिहारी सतसई से उद्दित ये है। और सभी अरबी शब्द सभी का रूपांतर इसमें दिया गया है। सभी जो है शब्द सभी का रूपांतर है, जिसका अर्थ है वास्तविक या यथार्थ चित्र। वास्तविक या यथार्थ चित्र इस दो इस सभी शब्द का अर्थ दिया गया है। इस दोहे का जो भावार्थ है, इस दोहे में लिखिन बैठी जाके सबई गही गवर गुरु भई न कहते जगत चतुर चितेरे करू। इस दोहे का जो भावार्थ है वो क्या बताया गया है? इसमें ये बताया गया है कि अंकुरित यो, यौविना नायिका की सखी नायक से उसके प्रतिक्षण बढ़ते हुए यौवन तथा शरीर की कांति की प्रशंसा करते हुए कहती है कि बड़े चतुर चतुरे भी इस समय उसका यथार्थ चित्र नहीं बना सके, क्योंकि उसकी शोभा प्रतिक्षण ऐसे बढ़ती जाती है कि जब कोई चित्रकार उसका चित्र बना कर मिलाता है तो इतने समय में उसके शरीर में परिवर्तन हो जाता है, वह चित्र उसे नहीं मिलता, अतः चित्रकार को मूढ़ हो बनना पड़ता है। यानी कि इस दोहे में ये बताया गया है कि एक जो सखी है अपनी नायिका सखी की सुंदरता का इस प्रकार से नायक के सामने वर्णन करती है कि जब कोई उसका चित्र सभी उसका यथार्थ चित्र बनाना बनाना प्रारंभ करता है, कोई उसका यथार्थ चित्र नहीं बना सक बना पाता, क्योंकि उसकी सुंदरता दिन प्रतिदिन क्षण भर क्षण प्रति क्षण बढ़ बढ़ती रहती है। तो जो नायक जो कोई भी उसका चित्र बनाता है तो अंत में जब उस चित्र को बना करके कम पूरा करके एक नायिका से और चित्र को मिलाते हैं तो न उसको चित्र बनाने वाले को मूड होना पड़ता है। इस प्रकार से वो नायिका नायक को, इस प्रकार से नायिका की सखी नायक को उसकी सुंदरता का बखान करती है। इस दोहे का सही अर्थ यही यही है। ये बिहारी जी का दोहा है, बिहारी सतसई से लिया गया है। बढ़ते हैं आगे। गीत गीति संग्रह के रचनाकार कौन है? तो गीति संग्रह जो रचना है उसके रचनाकार पूछा हुआ है। गीति संग्रह के रचनाकार रहे हैं रसनिधि। रसनिधि जो गीति संग्रह के रचनाकार रहे हैं। रसनिधि मुख्यतः श्रृंगार कवि रस के कवि रहे हैं, श्रृंगार रस के कवि रहे हैं। उन्होंने बिहारी सतसई के अनुसरण पर रतन हजारा नामक ग्रंथ की दोहा छंद में रचना की और विष्णुपद कीर्तन, कवित बारहमासी, अरिलह हिंडोला आदि इनकी अन्य भी रचनाएं हैं। रसनिधि मूलतः श्रृंगार रस के कवि रहे हैं। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ छियासठ। शकुंतला नाटक के रचनाकार कौन रहे हैं? शकुंतला नाटक के रचनाकार रहे हैं नवाज। नवाज जो है शकुंतला नाटक के रचनाकार रहे हैं। रीतिकाल के कवि नवाज शकुंतला नाटक सोलह सौ बयासी ईस्वी में लिखा। यह नाटक दोहा, चौपाई, सवैया छंद में आबद्ध है। इनकी भाषा परिमार्जित, व्यवस्थित और भावयुक्त है। नवाज मूल मूलतः श्रृंगारी कवि रहे हैं। संयोग श्रृंगार की प्रवृत्ति विशेष रूप से इसमें पाई जाती है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ सड़सठ। सूरसागर के पदों का भावानुसरण करते हुए किस कवि ने कृष्ण के जीवन का चित्रण किया है? सूरसागर के पदों का भावानुसरण करते हुए किस कवि ने कृष्ण के जीवन का चित्रण किया है, ये पूछा हुआ है। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा बृजवासी दास। बृजवासी दास ने सूरसागर के पदों का भावानुसरण करते हुए दोहा, सोरठा, चौपाई छंदों में ब्रज विलास इनकी रचना है, जो कि सत्रह सौ सत्तर की ईस्वी की रचना बताई हुई है। तो देख लेते हैं आगे, ब्रज भाषा का यह प्रबंध काव्य की रचना है इनका। ब्रज विलास ब्रजदास की प्रबंध काव्य ब्रज भाषा का सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में, जिसमें दोहा, सोरठा, चौपाई छंदों का प्रयोग हुआ है। इस रचना में यानी इसमें सरल भाषा के माध्यम से श्री कृष्ण की क्रीड़ामय जीवन का चित्रण इन्होंने किया है। यह ग्रंथ साधारण कोटि का सिद्ध साधारण कोटि का सिद्ध हुआ है। इसे उतनी लोकप्रियता न मिल सकी। इसका कारण स्पष्ट है कि श्री कृष्ण कवियों ने श्री कृष्ण के चित्र का जितना अंश लिखा वह अच्छे प्रबंध काव्य के लिए पर्याप्त न था। ब्रजवासी ने प्रबोध चंद्रोदय नाटक का भी अनुवाद अपनी रचनाओं में किया है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ अड़सठ। निम्नलिखित में से जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना कौन सी नहीं है? इसमें जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना कौन सी नहीं है? तो भ्रमरदूत जो रचना है जगन्नाथ दास की रच, रचना नहीं है। तो आप लोगों ने ये बताना है कमेंट बॉक्स में भ्रमरदूत किस लेखक की रचना है। आधुनिक काल के ही लेखक की रचना रही है भ्रमरदूत।
इतना हिंट मैं आपको दे देती हूँ। तो आप लोगों को ये बताना है भ्रमरदूत किस रचनाकार की रचना कर रही है, क्योंकि आप अगर जब एक प्रश्न आपको नहीं आ रहा है तो आप कहीं से ढूंढ ढूंढ कर उस प्रश्न का आंसर लिखोगे तो आप लोगों को वो प्रश्न कभी भी गलत नहीं होगा। परीक्षा में इम्पोर्टेंट रचना है भ्रमरदूत, कई बार परीक्षा में पूछी भी जा चुकी है, आप लोगों को बताना है तो किस रचनाकार की रही है। तो भ्रमरदूत जो है जगन्नाथ दास जी की रचना नहीं है। हिंडोला, गंगावतरण, उद्धव शतक, बाबू जगन्नाथ दास रत्नाकर की प्रसिद्ध जो कीर्तियाँ हैं, एक प्रसिद्ध रचनाएं है, कई बार परीक्षा में पूछी गई है। हिंडोला भी, गंगावतरण भी, उद्धव शतक भी, इनका सन भी देख सकते हो, अठारह सौ चौरानवे ईस्वी, उन्नीस सौ तेईस गंगावतरण, उन्नीस सौ उनतीस जो उद्धव शतक जो बाबू जगन्नाथ दास जी की रचनाएं हैं। इनमें गंगावतरण में तेरह सर्गों का आबद्ध महाकाव्य और उद्धव शतक गोपी संवाद पर आधारित ये दोनों के दोनों प्रबंध काव्य हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है, ये पूछ लिया जाता है इनमें से प्रबंध काव्य कौन सा है कौन सा नहीं है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ उनहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा काव्य संग्रह शमशेर बहादुर का नहीं है? तो शमशेर बहादुर का इनमें से कौन सा काव्य संग्रह है नहीं है? आज अभी आंखों से जो ये काव्य संग्रह है ये शमशेर बहादुर का नहीं है। तो देख लेते हैं शमशेर बहादुर के और अन्य जो काव्य संग्रह है उनको हम देखते हैं। दूसरे सप्तक में संकलित इक्कीस कविताएं, कुछ कविताएं उन्नीस सौ उनसठ, कुछ और कविताएं उन्नीस सौ इकसठ, चुका भी नहीं हूँ मैं, चुका भी हूँ नहीं मैं उन्नीस सौ पिचहत्तर, बात बोलेगी उन्नीस सौ इक्यासी, इतने पास अपने उन्नीस सौ पिचासी, काल मुझसे होड़ है मेरी उन्नीस सौ अट्ठासी, शमशेर बहादुर जी की और अन्य का, काव्य कृतियाँ हैं, परीक्षा में पूछी जाती हैं इनकी काव्य कृतियाँ भी। तो बढ़ते हैं प्रश्न संख्या एक सौ सत्तर, फिर परियों के बीच से हम सुभग सीप के पंख पसार समुंदर पैरते सुचित ज्योत्सना के पकड़ इंद्र के कर सुकुमार। जो ये पंक्तियाँ हैं ये किस रचनाकार की हैं? तो जो ये पंक्तियाँ जो हैं प्रकृति के जो प्रमुख कवि रहे हैं सुमित्रा नंदन पंत, उनकी ये काव्य पंक्तियाँ हैं जो कि बादल कविता से ली गई हैं। पढ़ते हैं आगे प्रश्न संख्या एक सौ इकहत्तर, रचनाकाल के अनुसार काव्यों का सही अनुक्रम बताइए। इनमें ये पूछा हुआ है रचना काल के अनुसार काव्यों का सही अनुक्रम क्या होगा? तो सही आंसर हो जाएगा डी, पहले आएगा कानन कुसुम उन्नीस सौ तेरह की रचना, फिर आंसू उन्नीस सौ पच्चीस की रचना, फिर लहर उन्नीस सौ तैंतीस की रचना, कामायनी उन्नीस सौ पैंतीस की रचना है। जो कि ये सभी रचनाएं जो है हजार जयशंकर प्रसाद जी की हैं। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ बहत्तर, जीवन काल के आधार पर कवियों का सही अनुक्रम क्या है? तो जीवन काल के आधार पर बताना है। सबसे पहले आएगा अमीर खुसरो जो कि तेरहवीं शताब्दी के कवि रहे हैं, फिर विद्यापति चौदहवीं शताब्दी के कवि रहे हैं, फिर रैदास, फिर नानक। इनका समय देख लेते हैं एक बार। अमीर खुसरो तेरहवीं शताब्दी, विद्यापति चौदहवीं शताब्दी, रैदास जी है जो चौदह सौ चौदह, नानक चौदह सौ उनहत्तर। क्योंकि नानक का जन्म कई बार पूछा जा चुका है परीक्षा में, ध्यान रखना है आपको। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ तिहत्तर, प्रकाशन काल की दृष्टि से प्रेमचंद के उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? तो प्रेमचंद जी के उपन्यासों का अनुक्रम बताना है, तो सही आंसर हो जाएगा बी, सेवा सदन का समय मैंने आपको कई बार बता चुकी हूँ मैं प्रेमचंद जी के, लेकिन हम जितनी बार भी रिवाइज करेंगे उतना ही हमें परीक्षा में पक्का याद रहेगा। तो सेवा सदन 1918, वरदान 1921, करम रंगभूमि जो 1925 और प्रतिज्ञा उन्नीस सौ उनतीस। इस प्रकार आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ चौहत्तर, प्रकाशन काल की दृष्टि से भीष्म साहनी के उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? सभी के सभी जो ये उपन्यास है भीष्म साहनी जी के हैं, तो इनका सही अनुक्रम के अनुसार आंसर हो जाएगा डी, कड़िया 1970, तमस उन्नीस सौ तिहत्तर, माया मास की माड़ी उन्नीस सौ अट्ठासी, नीलू नीलिमा नीली नीलोफर जो 2000 की रचना है। माया मास की माड़ी, तमस, कड़िया ये कई बार परीक्षा में पूछी भी जा चुकी हैं। एक सौ पिचहत्तर प्रश्न संख्या, प्रकाशन काल की दृष्टि से विष्णु प्रभाकर की रचनाओं का सही अनुक्रम बताइए। तो विष्णु प्रभाकर जी की रचनाएं जो है उनका सही अनुक्रम हो जाएगा यादों की तीर्थ यात्रा, सर्जन के सेतु, हम हम शकर हम सफ़र मिलते रहे और अर्धनारीश्वर। अर्धनारीश्वर इम्पोर्टेंट रचना है इनकी, तो देख लेते हैं इनका समय। यादों की तीर्थ यात्रा जो रचना है इनकी उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी की है, हम सफ़र मिलते रहे उन्नीस सौ पिचासी की, सर्जन के सेतु उन्नीस सौ नब्बे की और अर्धनारीश्वर जो है उन्नीस सौ बानवे की रचना है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ छिहत्तर, प्रेमचंद के सेवा सदन उपन्यास का उर्दू शीर्षक क्या है? प्रेमचंद ने जो जितने भी अपने उपन्यास लिखे हैं भाई, पहले उन्होंने उर्दू भाषा में लिखे, उन्हीं उपन्यासों को उन्होंने हिंदी भाषा में फिर अनुवाद करके लिखा। तो उनका जो सेवा सदन जो उन्होंने उपन्यास लिखा, उनका जो उर्दू उपन्यास पहले उर्दू भाषा में कौन सा उपन्यास था, किस शीर्षक से उन्होंने सेवा सदन उर्दू सेवा सदन उपन्यास को लिखा, तो ये हमें बताना है। तो देख लेते हैं, जो बाजार हुस्न जो है वो सेवा उर्दू शीर्षक रहेगा सेवा सदन का बाजार हुस्न। तो गोसा ए आफियत किस उपन्यास का उर्दू शीर्षक है ये हम देख लेते हैं। एक मिनट भाई, बार बार डिस्टर्बेंस हो रही है, तो देख लेते हैं इस इनका जो गोसाई आफियत जो है ये प्रेमाश्रम हिंदी शीर्षक रहेगा इनका प्रेमाश्रम। उसके बाद चौगाने हस्ती रंगभूमि का उर्दू उपन्यास है और प्रेमा जो है हम खुरमा व सवाब इनका उर्दू उपन्यास रहेगा। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या एक सौ सतहत्तर, नाक भौं पेट दांत मूछ आदि विषयों से संबंधित उपन्यास किस लेखक ने लिखे? इन नामों से उपन्यास भी लिखे गए हैं। नाक नाम का उपन्यास रहा है, भौं उपन्यास रहा है, पेट उपन्यास रहा है। तो जो ये इस नामों से जो उपन्यास लिखे हैं ये किस लेखक ने लिखे हैं? तो देख लेते हैं, प्रताप नारायण मिश्र इनका सही आंसर हो जाएगा। कई बार परीक्षा में इस प्रकार से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है, इनमें से कौन सा ऐसा लेखक है जिन्होंने शरीर के अंगों के आधार पर अपने उपन्यासों के नाम दिए हैं? तो ये है प्रताप नारायण मिश्र जी। इनकी अन्य कृतियाँ भी देख लेते हैं। कली को कौतुक, हट्टी हमीर, मन की लहर, मन की लहर इम्पोर्टेंट रचना इनकी, प्रतापयूष भी इम्पोर्टेंट है, भारत दुर्दशा, गो संकट आदि इनकी रचनाएं हैं। बढ़ते आगे प्रश्न संख्या एक सौ अठहत्तर, जयशंकर प्रसाद का सर्वप्रथम नाटक कौन सा है? तो जयशंकर प्रसाद जी का सर्वप्रथम नाटक है सज्जन। जयशंकर प्रसाद का पहला नाटक सज्जन है जो कि उन्नीस सौ दस ईस्वी का है। इनमें गीत अधिक संवाद में शायरी तथा इनकी शैली पर पारसी नाटकों का प्रभाव भी रहा है। ये आप लोगों को पता ही है पारसी नाटकों का प्रभाव किस लेखक की नाटकों में मिलता है, तो जयशंकर प्रसाद के। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या 180, शब्दों की पद रचना पर आधारित भाषाओं का वर्गीकरण को क्या कहा जाता है? शब्दों की पद रचना पर आधारित भाषाओं के वर्गीकरण को क्या कहा जाता है? तो आकृति मूलक वर्गीकरण इसे कहा जाता है। आकृति का इसमें अर्थ क्या दिया गया है? रचना। तो देख लेते हैं एक बार थोड़ी सा तथ्य। शब्दों की पद रचना पर आधारित भाषाओं के वर्गीकरण को आकृतिक मूलक वर्गीकरण कहा जाता है। यहाँ आकृति का अर्थ रचना है। बस इससे संबंधित यही तथ्य थे भाई। प्रश्न संख्या एक सौ इक्यासी, दूसरा दरवाजा किस विधा की रचना है? तो दूसरा दरवाजा नाटक है। किनका? लक्ष्मी नारायण का नाटक संग्रह रहा है। दूसरा दरवाजा उन्नीस सौ बहत्तर की रचना है। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या एक सौ बयासी, इनमें से कौन सी रचना आत्मकथा है? इनमें से जो कौन सी रचना है आत्मकथा है, तो सही आंसर हो जाएगा मेरे सात जन्म। मेरे सात जन्म जो है हंसराज रहबर की आत्मकथा है, इंपॉर्टेंट है, तीन खंडों में प्रकाशित है, परीक्षा में पूछने लायक सवाल है और पिछली परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है।
बढ़ते हैं आगे। रस गंगाधर में पंडित राज जगन्नाथ ने किस बादशाह की प्रशंसा की है? तो शाहजहाँ की इन्होंने प्रशंसा की है। शाहजहाँ ने जगन्नाथ को पंडित राज की उपाधि भी दी थी और रस गंगाधर में पंडित राज ने यानी जगन्नाथ दास, जगन्नाथ जी ने शाहजहाँ की प्रशंसा की है। कई बार जगन्नाथ से संबंधित ये रचना भी पूछी जाती है, रस गंगाधर किसकी रचना है। देहरी भई विदेश किस विधा की रचना है? देहरी भई विदेश जो है एक आत्मकथा है। किनका आत्मकथा है ये देख लेते हैं। देहरी भई विदेश जो है 2005 में 20 लेखिकाओं की आत्मकथा संकलित है। पूरी कीर्ति दस्तावेज आत्मकथा अंश और आत्मकथा शीर्षकों में विभक्त है। इसका जो संपादन है राजेंद्र यादव ने किया है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या एक सौ पिचासी। भरोपिया परिवार की भाषा नहीं है। भाषा विज्ञान को मैंने बिल्कुल शुरुआत से कंप्लीट कराया हुआ है। जिस भी किसी बच्चे ने भाषा विज्ञान संबंधित परीक्षा क्लासेस नहीं देखी है तो पिछली वीडियो में जा कर के या प्लेलिस्ट में जा कर के आप एक एक क्लास को क्रम वाइज देख सकते हो। तो भाषा विज्ञान से संबंधित क्लासेस आपको सभी पूरी कंप्लीट भाषा विज्ञान से संबंधित क्लास मिल जाएंगी। परीक्षा में आपको काफ़ी हेल्प करेगी। तो प्रश्न संख्या एक सौ पिचासी में पूछा हुआ है, भरोपिया परिवार की भाषा कौन सी नहीं है? इनमें भरोपिया परिवार की भाषा जो है सी ओ एन जो है नहीं है। के, के टिक, केल्टिक, इतालिक और जर्मनिक तीनों की तीनों जो भाषा है ये भरोपिया परिवार की भाषा है। देख लेते हैं के केटलिक, केल्टिक, इटालियन और जर्मनिक भरोपिया भाषा परिवार के अंतर्गत केटुम वर्ग की जो भाषा है ये भी पूछ सकते हैं कि किस वर्ग के अंतर्गत आती है ये भाषा, ये केटुम वर्ग के अंतर्गत आती है। सी ओ एन भरोपिया भाषा की नहीं है। इस प्रकार से 185 तक हमने कंप्लीट कर लिए। नेक्स्ट क्लास में हम आगे के प्रश्नों को इसी तरह व्याख्या सहित करने की कोशिश करेंगे। अधिक से अधिक परीक्षा तक हम प्रश्न उत्तरों को इसी तरह करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएंगे। NTA NET की जो 11 दिसंबर को होने वाली परीक्षा है उनके लिए आपको जो ये प्रश्न है ये आपको काफ़ी मदद करेंगे। इसी तरह हमारे साथ जुड़कर अपनी परीक्षा की तैयारी करते रहे। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करो और पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। Thank you, धन्यवाद।